हम लोग देखते हैं second part, outline of NCERT book class eight chapter number seven. आपका चैप्टर का नाम है conservation of plant and animals, पौधे और जानवरों का संरक्षण। इससे पहले हम लोगों ने पार्ट वन देख लिया है। तो आइए शुरू करते हैं हम अब हम लोग next point, point number eleven. Those species of plants and animals which are found exclusively in a particular area are termed as endemic species. पौधों और जानवरों की वे प्रजातियां जो किसी विशेष क्षेत्र में विशेष रूप से पाई जाती है उसे स्थानिक प्रजाति कहलाती है, इंडेमिक स्पीशीज कहलाती है। जैसे में हम लोग देख सकते हैं यहाँ पर बारहसिंगा जो हीरा है, यहाँ एक स्पेसिफिक स्थान है जो जंगल में है इसका रहने का, तो इसी को हम लोग एपिडेमिक स्पीशीज बोलते हैं, इंडेमिक स्पीशीज बोलते हैं, सॉरी इंडेमिक, इसको स्थानिक प्रजाति कहलाते हैं। तो इस तरह से हम लोग नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। Species, species is a group of population which are capable of interbreeding. Species क्या है? आपको प्रजाति संख्या का एक समूह है जो परस्पर प्रजनन करने में सक्षम है। आप लोग यहाँ देख सकते हैं जैसे में हाथी है, ये आपका स्पेसीज का एक क्या है का ग्रुप है और ये छोटा बच्चा इसको प्रजनन करने में सक्षम है, इसी को हम लोग स्पेसीज बोलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। The project tiger was launch by the government to protect tigers in the country. देश में बाघों को सुरक्षित सुरक्षा के लिए सरकार द्वारा प्रोजेक्ट टाइगर लॉन्च किया गया था। उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? प्रोजेक्ट टाइगर बोलते हैं। प्रोजेक्ट टाइगर उन्नीस सौ तिहत्तर में आपको लॉन्च हुआ था। Tiger reserve national tiger conservation authority, यहाँ आपको टाइगर सुरक्षित रहता है, इसी को हम लोग बोलते हैं प्रोजेक्ट टाइगर। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखते हैं। Extinct species are those which have disappeared completely from the earth. Example, dodo, passenger pigeon. विलुप्त प्रजातियां वे है जो पृथ्वी से पूरी तरह गायब हो गई है। उदाहरण के लिए डोडो और यात्री कबूतर। ये आप लोग फिगर में देख सकते हैं जो जो प्रजातियां, जो जो एक्सटिंक्ट एनिमल जो पूरी तरह पृथ्वी में गायब हो चुके, पृथ्वी से गायब हो चुके हैं, उसका जैसे में आपका डायनासोर पहले रहता था, ये भी ख़त्म हो गया है। सबर टूथ कैट आपका डोडो ये पक्षी है, और आपका ये पैसेंजर पिजन है, ग्राउंड स्लोथ है, ये जितने भी जानवर है ये पूरी तरह से पृथ्वी से गायब हो गया है। ऐसे जानवर को हम लोग क्या बोलते हैं? एक्सटिंक्ट एनिमल। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखते हैं, Critically endangered, endangered species are those which are under highest risk of extinction as their number has decreased drastically. Example, Andina cuttlefish और आपका एंडिना कैटलफिश और एबेस सैलेमेंडर। गंभीर रूप से लुप्त प्रायः प्रजातियां वे है जो विलुप्त होने के उच्चतम जोखिम में है क्योंकि उनकी संख्या में भारी कमी आई है। उदाहरण के लिए इंडियन कैटफिश, आपका अबे का समुद्र। Next point, endangered animals are those whose number are diminishing to such a level that they might face extinction. Example, the great Indian bustard and blue whale. लुप्त प्राय जानवर वे हैं जिनकी संख्या इतनी कम हो रही है कि वे विलुप्त होने का सामना कर सकते हैं। उदाहरण के लिए महान भारतीय बस्टर्ड और ब्लू व्हेल। आप लोग देख सकते हैं ये आपका ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है, ये आपका, और ब्लू व्हेल ये भी विलुप्त होने के कगार पे है, बहुत संख्या इनकी कम है। तो नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं हम लोग, point number 17, vulnerable, vulnerable species are those which are most likely to become endangered if not taken care. संवेदनशील प्रजातियां वे हैं जिनकी देखभाल नहीं की गई तो उनके लुप्त प्राय होने की सबसे अधिक संभावना है। Near threatened species are found in a small number and are scattered all over the world. निकट संकटग्रस्त प्रजातियां कम संख्या में पाई जाती है और पूरी दुनिया में बिखरी हुई है। Next point, a source book that keeps a record of all the endangered plants and animals is called red book data. एक स्रोत पुस्तिका जो सभी लुप्त प्राय पौधों और जानवरों का रिकॉर्ड रखती है उसे क्या बोलते हैं? रेड बुक डाटा कहलाता है। रेड बुक डाटा कहलाता है। ये आपका बुक है, इसमें जितने भी पौधे और जानवरों का जो इंडेंजर में है उसका रिकॉर्ड रखा जाता है, उसी को हम लोग रेड बुक डाटा है बोलते हैं।
नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखते हैं migration. Migration is the phenomena phenomenon of the movement of a species from its own habitat to some other habitat for a particular time period every year for a species for purpose like breeding. प्रवासन एक प्रजाति के अपने आवास से किसी अन्य आवास में हर साल एक विशेष समय अवधि के लिए प्रजनन जैसे विशिष्ट उद्देश्य के लिए आंदोलन की घटना है। यानी कि ये जो होता है मूवमेंट होता है पक्षी का, जैसे में ये पक्षी अपने स्थान से दूसरे स्थान पर जा रही है, हो सकता है वह ब्रीडिंग के लिए जा रही हो और या स्थान को मौसम के लेके बदलाव के लिए बदलाव के चलते जा रही है। इस मूवमेंट को हम लोग क्या बोलते हैं, माइग्रेशन बोलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखते हैं, reforestation is restocking of the destroyed forest by the plant new trees. वनों की कटाई नए पेड़ लगाकर नष्ट हुए जंगलों का पुनर्भरण है या रिफॉरेस्टेशन। फिर से पेड़ को नया लगाना और उसको पौष्टिक आहार देकर उसे फलने और फूलने और बढ़ने में मदद करना, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, रिफॉरेस्टेशन। इसी प्रोसेस को हम लोग रिफॉरेस्टेशन और पेड़ को लगाना ज़्यादा मात्रा में भी हम लोग एफॉरेस्टेशन भी बोलते हैं। तो आज के लिए इतना ही। अभी तक मेरे channel को लाइक और सब्सक्राइब ना किए हैं तो मेरे channel का नाम है To Learn, लाइक करें और सब्सक्राइब कर ले और इस बेल आइकन को ऑन कर दे ताकि आप लोग को नोटिफिकेशन मिलता रहे जैसे मैं अगला वीडियो डालूं। तो आज के लिए इतना ही, आप सबको थैंक यू।